दिसंबर का लगभग आधे से अधिक महीना बीत चुका है और उत्तर भारत में इस समय कड़ाके की ठंड पड़ रही है। परिणाम स्वरूप कई दिनों से पाला भी पड़ रहा है। इस पाले में अपने छोटे पौधों की, जो एक या डेढ़ वर्ष से कम के हैं, उनकी रक्षा किस प्रकार करें, आज मैं आपको ये बातें बताऊंगा। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में और देखते रहिए इस वीडियो को। आप थोड़ा ध्यान से देखिए इन पौधों को। ये मेरे आसपास जो चार पांच पौधे हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इनके पत्तों का गहरा रंग देखिए। आप इसको देखिए, एक ये पौधा इधर है, इसको देखिए, एक ये पौधा उधर है, उसको देखिए कि कितना गहरा रंग है। इसको भी देखिए, इस पौधे को। अब आप थोड़ा इसे और ध्यान से देखें तो कितना हरा है। और ये देखिए, इस पर एक लेडी बीटल भी है। लेडी बीटल का ये तात्पर्य है कि ये मित्र कीट है और इस पर अगर कोई शत्रु कीट आएगा तो ये उसे खाने का काम करती है। ये तो हुआ इससे फायदे की बात। अब ये इतना गहरा रंग क्यों है? ये पौधे मैंने पिछले वर्ष सितंबर में इनमें ऐसा मैंने क्या किया कि ये इतना गहरा रंग है इसमें? किसान साथियों, मुझे एक मेरे साथी हैं धालीवाल जी, उन्होंने मुझे एक लिक्विड दिया था 20 लीटर का। वो लिक्विड बरनाला में कोई कंपनी है वो बनाती है। ये देखिए, ये मैं आपको इसका एक जो केन है 20 लीटर का वो दिखा रहा हूँ। इस का मैंने इन पर दो बार पंद्रह दिन के अंतराल पर दो बार मैंने स्प्रे किया। 20 लीटर की टंकी में एक लीटर ये डाला और तुरंत से आपको सात दिन बाद ही इसका असर आएगा। मैंने इस पे इसके अलावा और कुछ नहीं किया। इतना गहरा रंग हो गया और पत्ते देखिए आप कितने चौड़े पत्ते हैं और स्वस्थ हैं। सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है और इन पौधों पर आप देखिए ना के बराबर असर है। लेकिन केवल इस लिक्विड से नहीं है, मैंने और भी कार्य किए हैं, आज मैं आपको वो बताऊंगा। अब आते हैं, आप थोड़ा इसको यहाँ ध्यान से देखिए, इस पर ये कालस आ गई है, देखिए ये क्यों आया? बहुत कम जगह है, मतलब दस परसेंट मेरे इस पे है। जब पत्ते बहुत हरे होते हैं और बाग में जितने भी मुलायम और हरे पत्ते होते हैं अधिक हरे होंगे तो उन पर कीट आना स्वाभाविक है। ये रस चूसक कीट होते हैं और धीरे धीरे जब ये अपना मल छोड़ते हैं तो वहाँ पर फंगस भी बनने लगती है।
तो जहाँ एक चीज़ का फ़ायदा हो वहीं थोड़ा नुकसान भी होता है, उसे आपको कंट्रोल करना पड़ता है। अब ये फंगस या ये जो कीट हैं, इन्हें आप जैविक में से भगाते हैं या आप केमिकल से करते हैं, यहाँ आज ये विषय नहीं है, नहीं मैं इनको भगाने का प्रकार बताऊंगा। लेकिन ये जो मैं स्प्रे है ये पूर्णतः जैविक है और मैं ये बताता हूँ कि ये क्या है। इससे पहले मैं आपको इससे छोटे पौधे भी दिखाता हूँ कि जो मैंने दिसंबर में लगाए थे, यानी इनके लगभग चार माह बाद लगाए थे। आइए मैं आपको वो भी पौधे दिखाता हूँ। और फिर इस पौधे को देखिए, इसके पत्ते उसकी अपेक्षा थोड़े कम हैं चूँकि इस पर एक बार स्प्रे हुआ है उसका, लेकिन हरे पत्ते हैं और पिछले पाँच दिन से खूब पाला पड़ रहा है। अब आप इसको अगर ध्यान से देखेंगे, इसकी मैंने कटिंग की थी सितंबर माह में यहाँ से, और ये पत्ते निकलने शुरू हुए थे। इसका पौधारोपण मैंने आपको जैसे बताया था दिसंबर माह में किया था पिछले वर्ष, लेकिन आप इसका तना देखिए कितना मजबूत हो चुका है। अब इसमें ऐसा क्या है और क्या कार्य करें अगर आपके यहाँ पर पाले की समस्या है और आप अपने पौधों को बचाना चाहते हैं, तो आप देखिए मेरे यहाँ ड्रिप पड़ी हुई है और मैंने एक ये थाला सा बनाया गया है। इस ड्रिप से बूंद बूंद कर पानी टपकता है और यहाँ मैंने उचित नमी बनाई हुई है। नमी टेम्परेचर को कंट्रोल करती है और जहाँ पर नमी होगी वहाँ पर पाले का असर बहुत कम होगा। ये हुई पहली बात। दूसरी बात क्या हुई कि अगर आप इन पर नाइट्रोजन का स्प्रे करेंगे, जैसे 19 19 19 का स्प्रे करें, या जो मैंने ये लिक्विड बताया है इस लिक्विड का स्प्रे करेंगे, तो आपको इस पर बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप के पौधे इससे थोड़े छोटे हैं, छः महीने के हैं, और आपको लग रहा है कि पाले से ये मर जाएंगे, तो आप उन्हें कवर भी कर सकते हैं, और कवर ना करें तो पौधे नहीं मरेंगे। अगर पत्ते सूख कर गिर रहे हैं तो फरवरी आते आते नए पौधे निकलेंगे। आपको सिर्फ ये कार्य करना है कि नीचे नमी बनानी है, यहाँ पर नमी बनानी है, या इस एरिए को कवर कर दीजिए नमी बनाकर, और यहाँ पर आप नाइट्रोजन का स्प्रे करिए। एक और दवाई आती है केमिकल में, स्वाधीन। इसमें क्या होता है, टोबैकोनाजोल होता है और इसमें सल्फर भी होता है। वैसे तो कहते हैं कि जो 90 परसेंट सल्फर है, मैंने पिछली साल किया था इन पर, जब दिसंबर में लगाई, जब पाला पड़ा तो मैंने किया था, और ये मेरे पौधे स्वस्थ हैं आपके सामने। तो दो ग्राम प्रति लीटर का आप उन पर स्प्रे कर दीजिए। ये 90 परसेंट सल्फर में आती है और इसको आप जो है ना, इसको दो ग्राम प्रति लीटर मिलाकर इसका स्प्रे तब बहुत लाभदायक होता है जब आपको लगे कि पाला पड़ना शुरू हो गया है या पाला पड़ने वाला है, तो आपको 20-25 दिन तक इसका असर नजर आएगा। ये हुए दो काम। तीसरा काम मैं एक और बताता हूँ, आइए उसको भी देख लीजिए। ये है तीसरा काम, अपने पौधों को सुरक्षित रखने का छोटों को, कि इसमें बोर्डो पेंट करिए आप या बोर्डो पेस्ट करिए। बोर्डो पेस्ट से क्या फ़ायदा होता है कि कभी-कभी आपके कार्यकर्ता जो कार्य करते हैं उनसे कुछ यहाँ पर लग गया, घाव हो गया, या आपने कोई टहनी काट दी छोटी-मोटी, या कोई कीड़े ने कुछ असर कर दिया, वो सब खत्म होगा और आपका तना बिल्कुल सुरक्षित रहेगा। ये हुए तीन कार्य, अगर आप करेंगे तो आपके पौधों को कोई नुकसान नहीं होगा। सबसे महत्वपूर्ण है नमी बनाना, उचित पानी देकर, बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है। और नमी हर ज़मीन प्रकार की ज़मीन में अलग-अलग मात्रा में पानी की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए मैं उसका जिक्र नहीं कर रहा हूँ। ये लिक्विड क्या था जो मैंने बताया था, जो आपकी गोबर गैस की स्लरी निकलती है, आप उस स्लरी को इकट्ठा कीजिए और उस स्लरी को स्क्वीज कर लीजिए, जितना भी हो सके उसका पानी निकालिए। ये लिक्विड वही है, आप इसको स्प्रे कर सकते हैं। और आप देखोगे तो पहाड़ी क्षेत्रों में बहुत लोग इसको स्लरी को उपयोग करते हैं, स्प्रे में भी करते हैं और पौधों में भी करते हैं। ये जो लिक्विड बनाया है इस कंपनी ने, ये उस स्लरी को मशीन के द्वारा स्क्वीज करते हैं, जो ठोस पदार्थ निकलता है उसको अलग कर देते हैं और बाकी इसको ये बेचते हैं। आप घर पर भी इसे बना सकते हैं और चाहें तो यहाँ से मंगा धारण से रक्षा। जो लोग 19-19 एनपीके का स्प्रे करना चाहते हैं वो भी कर लीजिए। अगर 15 दिन में सर्दियों में करते हैं तो पौधे अच्छे रहेंगे। आप सल्फर का भी स्प्रे कर सकते हैं। कुछ भाई वेस्ट डिकम्पोजर का भी स्प्रे करते हैं, आप कर लीजिए, लेकिन मैं जो करता हूँ मैंने वो दिखाया है आपको। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।